IFL securities में आपका स्वागत है। आईएफएल फैमिली की तरफ से आप सभी को फेस्टिवल सीजन धनतेरस दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं। आज हम लेकर आए हैं techno funda analysis from Diwali to Diwali, जिसमें हम ये चर्चा करेंगे कि पिछली Diwali से लेकर इस Diwali तक और आने वाली Diwali तक मार्केट में क्या मोमेंटम हो सकता है और कैसा ट्रेंड मार्केट में देखने को मिला। तो अगर हम बात करें पिछली Diwali से इस Diwali तक, तो हमने देखा है कि सभी सेक्टर में काफ़ी अच्छी बढ़त देखने को मिली है। अगर हम बात करें इक्विटी मार्केट की, तो यहाँ पर सेंसेक्स में करीबन 38% के रिटर्न देखने को मिले हैं। वहीं अगर हम निफ्टी की बात करें तो निफ्टी के अंदर करीबन 40% से ज़्यादा के रिटर्न देखने को मिले हैं। पूरे ही वर्ल्ड की इक्विटी मार्केट में हमने खासे अच्छे खासे रिटर्न आते हुए देखे हैं। जिस तरीके से वैक्सीनेशन का प्रोसेस बढ़ा है और हमने देखा है कि जो वैक्सीनेशन है ऑलमोस्ट पूरे ही विश्व में बहुत तेज़ गति से होती हुई दिखाई दे रही है, उसकी वजह से पूरे विश्व के अंदर जो ग्रोथ है ग्राफ वो बढ़ता हुआ दिखाई दिया है और हमने देखा है उसकी वजह से पूरे ही इक्विटी मार्केट में एक तेज़ी का ट्रेंड बनता हुआ दिखाई दिया है। कहीं ना कहीं देखें तो जो इंडस्ट्रियल एक्टिविटी है जो हमने पेंडेमिक के समय में लो होती हुई देखी थी, अब वो बढ़ती हुई दिखाई दी है और उसकी वजह से हमने देखा है कि जो Share Market है, जो इक्विटी मार्केट है, उसके अंदर बढ़त देखने को मिली है। तो कहीं ना कहीं हमें लगता है कि आने वाले समय में इक्विटी मार्केट में ऐसा ही ट्रेंड पॉजिटिव होता हुआ दिखाई देगा और हमें लगता है कि अगर हम अगली Diwali तक बात करें, Diwali 2022 तक, तो हमें लगता है कि इक्विटी मार्केट के अंदर अगेन तेजी का ट्रेंड आता हुआ दिखाई देगा। अगर हम पिछले एक साल की बात करें तो यहाँ पर इन्वेस्टर की संख्या बढ़ी है, जिससे हमने मार्केट को सपोर्ट लेते हुए देखा है। हमारा मानना है कि अगर हम सेंसेक्स की बात करें तो सत्तर हज़ार से लेकर पचहत्तर हज़ार तक के टारगेट हम अगली Diwali तक देख सकते हैं और निफ्टी में करीबन तेईस हज़ार से लेकर पच्चीस हज़ार तक के लेवल हम निफ्टी में अगले साल तक देख सकते हैं। तो सेंसेक्स निफ्टी के अंदर जो ट्रेंड है वो यहाँ पर कंटिन्यूसली पॉजिटिव होता हुआ दिखाई दिया है और अगले साल भी हमें लगता है मार्केट के अंदर जो ट्रेंड है वो पॉजिटिव होता हुआ दिखाई देगा। नाउ अब हम बात करें कमोडिटी सेगमेंट की, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट रहा है, क्योंकि हमने 2020 में गोल्ड में नए हाइस बनते हुए देखे थे और अभी इस, इस साल अगर हम बात करें तो पिछली Diwali से लेकर इस Diwali तक गोल्ड में हमने मॉडरेट से नेगेटिव रिटर्न करीबन 6.18% नेगेटिव रिटर्न देखे हैं। गोल्ड अभी करीबन सैंतालीस हज़ार आठ सौ पैंतीस के अराउंड चल रहा है। गोल्ड के अंदर अगर हम देखें तो इस बार फिजिकल डिमांड काफ़ी ज़्यादा बढ़ती हुई देखी है। ज्वेलरी डिमांड की अगर बात करें तो करीबन 57% ज्वेलरी डिमांड बढ़ी है। अगर हम ओवरऑल गोल्ड की बात करें तो 47% गोल्ड की डिमांड बढ़ती हुई दिखाई दी है। हालांकि गोल्ड ईटीएफ में थोड़ा सा हमने लिक्विडेशन आते हुए देखा है, मगर फ्रेश ईटीएफ पिछले दो दिनों के पिछले दो महीनों के अंदर खरीदारी लौटती हुई दिखाई दी है। तो गोल्ड सिल्वर का जो ट्रेंड हमें लगता है कि अगली Diwali तक अगर हम बात करें तो हमारा ट्रेंड अभी भी पॉजिटिव है। हमें लगता है कि कमोडिटी साइकिल जो है वो 2023 तक रहने वाली है। तो अगला साल भी हमें लगता है कि इसी तरीके से गोल्ड और सिल्वर के लिए पॉजिटिव रहेगा। गोल्ड में जो हम टारगेट कर रहे हैं अगली Diwali तक, हमें लगता है कि पचपन हज़ार से लेकर साठ हज़ार तक के लेवल गोल्ड में देखे जा सकते हैं और करीबन दो हज़ार से लेकर इक्कीस सौ डॉलर तक के लेवल गोल्ड में देखने को मिल सकते हैं।
वहीं अगर हम सिल्वर की बात करें तो सिल्वर हमें लगता है पिचहत्तर हज़ार से लेकर अस्सी हज़ार तक के लेवल गोल्ड सिल्वर में भी देखने को मिल सकते हैं और थर्टी थ्री डॉलर से लेकर थर्टी फाइव डॉलर तक के लेवल इंटरनेशनल मार्केट में सिल्वर में देखने को मिल सकते हैं। तो फिजिकल डिमांड, इंडस्ट्रियल डिमांड और साथ में जो अनसर्टेनिटी बनी हुई है ग्लोबल में, उससे काफ़ी हद तक गोल्ड और सिल्वर को सपोर्ट मिलता हुआ दिखाई देगा। अब हम बात करते हैं बेस मेटल की। जी हाँ, बेस मेटल हमने देखे हैं कि इस साल काफ़ी ज़्यादा हाई रिटर्न बनाते हुए दिखाई दिए हैं और इस साल हमने देखा है कि सभी बेस मेटल में लाइफ टाइम हाई टेस्ट होते हुए दिखाई दिए हैं। कॉपर की अगर बात करें तो कॉपर में करीबन 36.78% के रिटर्न हमने पिछली Diwali से लेकर इस Diwali तक देखे हैं और सिल्वर अभी कॉपर भी करीबन 740 के आसपास ट्रेड करता हुआ दिखाई दे रहा है। वहीं अगर हम जिंक की बात करें तो पिछली Diwali से लेकर इस Diwali तक जिंक करीबन 33.80% के गेंस के साथ ट्रेड होता हुआ दिखाई दे रहा है। लेड की अगर बात करें तो लेड करीबन 22.38% की गेंस के साथ एक सौ सतासी पॉइंट पच्चीस के स्तर पर ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। निकल के अंदर भी करीबन 25% के रिटर्न देखने को मिल रहे हैं और अगर इस बार देखें तो एल्युमिनियम भी काफ़ी अच्छा रिटर्न के साथ ट्रेड कर रहा है, करीबन 37.4% के साथ एल्युमिनियम के अंदर भी ट्रेड होते हुए दिखाई दे रहा है। सभी बेस मेटल में हमने अच्छी, अच्छी खासी तेज़ी देखी है। स्टोरेज डिमांड, इंडस्ट्रियल डिमांड की वजह से हमने यहाँ पर तेज़ी आते हुए देखी है। साथ में अगर हम देखें तो एनर्जी क्राइसिस की वजह से जो डिमांड है वो यहाँ पर बढ़ती हुई दिखाई दी है। जो सप्लाईज़ हैं वो हमने यहाँ पर कम होती हुई देखी हैं, जिसकी वजह से सभी बेस मेटल के अंदर एक ट्रेंड पॉजिटिव होता हुआ दिखाई दिया है। हमारा मानना है कि अभी जो एनर्जी क्राइसिस चल रहे हैं, जिसमें हमने क्रूड के अंदर करीबन मोर देन 100% के रिटर्न आते हुए देखे हैं, तो अभी फ़िलहाल एनर्जी क्राइसिस की वजह से बेस मेटल के अंदर जो ट्रेंड है वो पॉजिटिव होता हुआ दिखाई देगा। और हमारा मानना है कि आने वाले समय में जो डिमांड्स हैं वो कंटिन्यूस बढ़ती हुई दिखाई देगी, चाहे वो ईवीज़ की डिमांड हो, चाहे वो इंडस्ट्रियल डिमांड हो, चाहे वो मेडिकल लाइन की डिमांड हो। हमें लगता है सभी के अंदर एक अच्छा ट्रेंड अब जंप देखने को मिलेगा, जिससे बेस मेटल की डिमांड बढ़ती हुई दिखाई देगी। अभी हमें लगता है कि जो सप्लाई शॉर्टेज है वो कंटिन्यूस बनी रहेगी, जिससे हमें बेस मेटल को सपोर्ट मिलता हुआ दिखाई देगा। अगर हम कॉपर की टारगेट की बात करें इस Diwali से अगली Diwali तक, तो हमें लगता है कि कॉपर के भाव 850 से लेकर 900 रुपये तक छू सकते हैं। जिंक के भाव एक्सपेक्टेड है 310 रुपये से लेकर 325 रुपये तक के टारगेट देखने को मिल सकते हैं। लेड के अंदर भी हमारा ट्रेंड पॉजिटिव है। हमें लगता है कि लेड में करीबन 210 रुपये से लेकर 225 रुपये तक के लेवल अगली Diwali तक आपको देखने को मिल सकते हैं। निकल की डिमांड काफ़ी ज़्यादा देखने को मिल रही है। ईवीज़ के अंदर निकल सबसे ज़्यादा यूज़ होता हुआ दिख रहा है। बैटरीज़ के अंदर हमें लगता है कि निकल के अंदर भी जो ट्रेंड है वो पॉजिटिव रहेगा और 1700 से लेकर 1900 रुपये तक का हमारा टारगेट रहेगा नेक्स्ट Diwali तक। एल्युमिनियम की बात करें तो एल्युमिनियम भी यहाँ पे ट्रेंड पॉजिटिव होता हुआ दिख रहा है। हमें लगता है एल्युमिनियम के अंदर भी करीबन 250 से लेकर 275 तक के लेवल एल्युमिनियम में देखे जा सकते हैं। तो बेस मेटल हमें लगता है कि अगले साल भी ऐसे ही आउट परफॉर्म करते हुए दिखाई देंगे और बेस मेटल के अंदर भी हम एक अच्छा ट्रेंड अगले साल भी देखने को मिल सकता है और साथ साथ इसके साथ हम जो मेटल स्टॉक्स हैं उसके अंदर भी अच्छी रैली बनते हुए देखेंगे।
अब बात करते हैं दोस्तों मेन प्रोडक्ट जो कि क्रूड ऑयल है, जिसमें हमने काफ़ी ज़्यादा रिटर्न देखे हैं। ऑलमोस्ट 110 परसेंट से ज़्यादा क्रूड के भाव मूव करते हुए दिखाई दिए हैं। अगर हम देखें तो ब्रेंट का भाव करीबन पिचासी डॉलर के आसपास ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। वहीं अगर हम एमसीएक्स की बात करें तो ऑलमोस्ट तिरसठ सौ तक के लेवल हमने क्रूड में आते हुए देखे हैं। Energy crisis, short supply, hurricane का सीज़न, उसकी वजह से सप्लाई में शॉर्टेज और डिमांड फैक्टर जो कि अब हम मान रहे हैं कि जो डिमांड है वो अब प्री कोविड लेवल पर आ सकती है, तो जो सप्लाईज हैं वो काफ़ी कम देखने को मिल रही हैं। तो डिमांड सबसे ज़्यादा रोल प्ले कर रही है और हमने देखा है उसकी वजह से क्रूड के भावों में बेतहाशा तेज़ी देखने को मिली है। हमें लगता है कि अगले साल तक ये जो डिमांड है वो कंटिन्यूस रहेगी। हालांकि अभी ओपेक प्लस मेंबर्स की तरफ से प्रोडक्शन घटाने की बात या फिर प्रोडक्शन बढ़ाने की बात ऐसा कोई देखने को नहीं मिल रही है। हमें लगता है कि हो सकता है कि आने वाले समय में ओपेक मेंबर्स प्रोडक्शन को यहाँ पर बढ़ा सकते हैं, तो थोड़ा बहुत करेक्शन हम यहाँ पे क्रूड में आते हुए देखेंगे। मगर जो डिमांड है अभी भी हमें लग रहा है कि बढ़ती हुई दिखाई देगी और जो डिमांड है वो यहाँ पर जब बढ़ेगी तो क्रूड के भाव ऊपर बढ़ते हुए दिखाई देंगे। तो क्रूड के लिए हमारा जो अगली Diwali तक के लिए टारगेट है, हमें लगता है कि सात हज़ार से लेकर सात हज़ार पाँच सौ तक के लेवल क्रूड में देखने को मिल सकते हैं और नाइन्टी डॉलर से लेकर हंड्रेड डॉलर तक के लेवल आपको ब्रेंट में देखे जा सकते हैं। वहीं जो अगला प्रोडक्ट है नेचुरल गैस, जहां पर हमें ट्रेंड पॉजिटिव देखने को मिल सकता है। नेचुरल गैस ने इस साल 75% से ज़्यादा के रिटर्न यहां पर दिए हैं। हमें लगता है कि नेचुरल गैस के अंदर भी डिमांड का काफ़ी ज़्यादा रोल प्ले रहेगा। यूरोप के अंदर हमने काफ़ी ज़्यादा डिमांड देखी है, यूएस के अंदर भी यहाँ पर डिमांड बढ़ती हुई देखी है। हमें लगता है नेचुरल गैस के भावों में यहाँ पर कंटिन्यूस तेज़ी बनी रहेगी और नेचुरल गैस के भाव ऊपर में करीबन 460 से लेकर 500 रुपये तक के लेवल को छू सकते हैं। तो यहाँ पर भी खरीदारी का ट्रेड बनाया जा सकता है। अब बात करते हैं एग्रीकल्चर कमोडिटी की। हमने देखा है कि मेटल्स के साथ साथ एग्रीकल्चर कमोडिटी के अंदर भी हमने काफ़ी अच्छी तेज़ी आते हुए देखी है। पिछला साल जहां पर हमने मंदी देखी थी, इस साल हमने काफ़ी अच्छी तेज़ी सभी एग्रीकल्चर कमोडिटी में देखी है। लेट्स से अगर हम बात करें ग्वार सीड की, तो ग्वार सीड ने करीबन मोर देन पैंसठ परसेंट से ज़्यादा के रिटर्न दिए हैं। यहाँ पर अगर देखें तो ज़्यादा बारिश होने की वजह से क्रॉप खराब होती हुई दिखाई दी है और जो एक्सपोर्ट डिमांड है ग्वार गम की वो बढ़ती हुई दिखाई दी है, जिसकी वजह से हमने देखा है ग्वार सीड के भावों में तेज़ी बनती हुई दिखाई दी है। हमें लगता है कि अगले समय के लिए, अगले साल के लिए भी ग्वार सीड के भावों में तेज़ी का रुख बना रहेगा और ग्वार के भाव करीबन आठ हज़ार से लेकर दस हज़ार के लेवल को छू सकते हैं। जीरा की अगर बात करें तो जीरा के अंदर हमने काफ़ी अच्छी तेज़ी आते हुए देखी है। एक्सपोर्ट डिमांड बढ़ने की वजह से और डोमेस्टिक फेस्टिवल डिमांड बढ़ने की वजह से जीरा के भावों में तेज़ी देखने को मिल रही है। जीरा के भाव हमने देखा है इस साल करीबन मोर देन सिक्स परसेंट बढ़ते हुए दिखाई दिए हैं। जीरे के भावों में हमें लगता है कि अगले साल हम सोलह हज़ार से लेकर अठारह हज़ार तक के लेवल को आते हुए देखेंगे। एक्सपोर्ट डिमांड, डोमेस्टिक डिमांड और लोअर सोइंग एक्टिविटी की वजह से मसालों के अंदर हमें लगता है कि अगला साल चमकता हुआ दिखाई देगा और अगले साल हम जीरे के अंदर और बाकी मसालों में अच्छा रिटर्न आते हुए देखेंगे। तो यहाँ पर भी खरीदारी का ट्रेड बनाया जा सकता है।
सोयाबीन की अगर बात करें तो जहां हमने इस साल दस हज़ार से ज़्यादा के रेट आते हुए देखे थे, वहीं हम देखें तो सोयाबीन में काफ़ी अच्छा करेक्शन देखने को मिल रहा है फ्रेश अराइवल आने की वजह से। और इस बार हम देखें तो सरकार ने एडिबल ऑयल मिशन भी लॉन्च किया है। हमें लगता है कि जो भारत की आत्मनिर्भरता ऑलमोस्ट 65 परसेंट एडिबल ऑयल्स पे है, इंपोर्ट पर है, वो यहाँ पर कम होती हुई दिखाई देगी और हम इस बार एडिबल ऑयल्स में भी आत्मनिर्भर होते हुए दिखाई देंगे। हमें लगता है कि सोयाबीन के अंदर इस बार हमने काफ़ी अच्छी प्रोडक्शन देखा है। ऑलमोस्ट 10 से 12 परसेंट ज़्यादा क्रॉप पिछले साल के मुकाबले सोयाबीन में होती हुई देखी है। हमें लगता है सोयाबीन और एडिबल ऑयल्स में हम आने वाले समय में कुछ गिरावट आते हुए देखेंगे। अच्छी पैदावार होने की वजह से, अच्छी क्रशिंग होने की वजह से यहाँ पर जो भरपूर मात्रा है वो भारत में दिखाई देगी और हमारी जो निर्भरता है इम्पोर्ट पर वो यहाँ पर कम होती हुई दिखाई देगी। हमें लगता है कि सोयाबीन के भावों में आने वाले समय में नरमी के साथ ट्रेड हो सकता है और पाँच हज़ार से लेकर अड़तालीस सौ रुपये तक, पैंतालीस सौ रुपये तक के लेवल हम सोयाबीन में देख पाएंगे। तो अगली Diwali तक के लिए हमें लगता है कि सोयाबीन के भावों में और बाकी एडिबल ऑयल्स में नरमी के साथ ट्रेड हो सकता है। तो यहाँ पर हमारी सलाह बिकवाली की रहेगी। कॉटन की बात करें, जिसको हम सफ़ेद सोना भी बोलते हैं, यहाँ पर हमने ऑलमोस्ट सत्तर परसेंट से ज़्यादा के रिटर्न देखे हैं। भारत के अंदर भी इस बार कॉटन की क्रॉप जो है कम देखने को मिली है। जो यील्ड है कॉटन की वो यहाँ पर कम होती हुई दिखाई दी है, क्योंकि ज़्यादा बारिश होने की वजह से मॉइस्चर कंटेंट कॉटन के अंदर आता हुआ दिखाई दिया है और हमने देखा है उसकी वजह से कॉटन के भावों में इंटरनेशनली और डोमेस्टिकली दोनों ही भावों में काफ़ी अच्छी तेज़ी देखने को मिली है। हमें लगता है कि कॉटन के भावों में आने वाले समय में अभी और कंटिन्यूस ट्रेंड रहेगा और एक्सपेक्टेड है कॉटन के भाव ऊपर में छत्तीस हज़ार से लेकर चालीस हज़ार रुपये पर बेल तक जा, जा सकते हैं। कहीं ना कहीं देखें तो जिस तरीके से हमने इंटरनेशनल मार्केट में बढ़त बनते हुए देखी है, यूएसडीए की रिपोर्ट के अकॉर्डिंग अगर हम देखें तो इस बार जो कैरी ओवर स्टॉक है वो काफ़ी कम देखने को मिला है, जिसकी वजह से हमें लगता है कि कॉटन के अंदर, कपास के अंदर आने वाला समय भी ऐसे ही चमकता हुआ दिखाई देगा। और आने वाले, अगर हम इस Diwali से लेकर अगली Diwali तक बात करें तो छत्तीस हज़ार से लेकर चालीस हज़ार तक के लेवल यहाँ पर कॉटन में देखने को मिल सकते हैं। तो यहाँ पर भी खरीदारी की सलाह रहेगी। नाउ हम अगर करेंसी की बात करें तो करेंसी हमने एक रेंज बाउंड मूवमेंट में देखी है। अगर हम रिटर्न की बात करें तो यूएसडी आईएनआर में यूएसडी आईएनआर करीबन 0.52 परसेंट की गेंस के साथ ट्रेड होता हुआ दिखाई दिया है। अगर हम करेंसी की बात करें तो करेंसी के अंदर हमने एक मॉडरेट मूवमेंट देखी है। यूएसडी आईएनआर की बात करें तो ऑलमोस्ट हाफ परसेंट की डेप्रिसिएशन के साथ यूएसडी आईएनआर ट्रेड होता हुआ देखा गया है। अभी जो करंट रेट है करीबन 75.02 पर डॉलर के हिसाब से देखने को मिल रही है। हमें लगता है कि यूएसडी आईएनआर में हम देखें तो हमें लगता है कि आने वाले समय में यूएसडी आईएनआर एक रेंज में ट्रेड करता हुआ दिखाई देगा। 73 से लेकर 76 तक के रेंज के बीच में मूव हो सकता है। अगर हम देखें तो इस साल भारत का जो फॉरेक्स रिजर्व है ऑलमोस्ट 64 641 डॉलर बिलियन तक पहुंच गया है। तो कहीं ना कहीं जो फॉरेक्स रिजर्व है वो बढ़ते हुए दिखाई दिए हैं। और अगर हम देखें तो जिस तरीके से ग्रोथ स्टोरी देखने को मिल रही है, हमें लगता है कि यहाँ पर रुपया एक रेंज में ही ट्रेड करता हुआ दिखाई देगा। जो रेंज है वो तिहत्तर से लेकर छिहत्तर के बीच मूव करती हुई दिखाई देगी। हमें लगता है कि कहीं ना कहीं करेंसी के अंदर एक मॉडरेट मूवमेंट देखने को मिलेगी। हालांकि अगर हम बाकी करेंसीज की बात करें तो हमें लगता है कि यूएसडी एनआर में हम कुछ एप्रिसिएशन आते हुए देखेंगे जो कि against euro, against GB pound रहेगा। तो हमारा जो व्यू है यहाँ पर एक रेंज बाउंड मूवमेंट रहेगी। 73 से ले-, से लेकर 76 के बीच यूएसडी आईएनआर इस Diwali से लेकर अगली Diwali तक मूव करता हुआ दिखाई देगा। तो ये था टेक्नो फंडा Diwali से Diwali तक का व्यू। आशा करते हैं कि आपको ये ट्रेडिंग में काफ़ी हेल्पफुल करेगा। आप आईआईएफएल के साथ अपना अकाउंट ओपन करके अपने जो ट्रेडिंग एक्टिविटी है उसको जारी रख सकते हैं। आशा करते हैं कि इस दीपावली पे जिस तरीके से आपका पोर्टफोलियो में शाइन आया है, अगले साल भी आपके इस पोर्टफोलियो में शाइन रहे। और इसी के साथ आप सभी को दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं।